नमस्कार बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel home science में, जिसमें आज आप सब देखने वाले हैं M A first semester home science की क्लास होने वाली है। जी हाँ, फ़र्स्ट सेमेस्टर home science की क्लास होने वाली है और जिसमें मैंने आज का टॉपिक लिया है आप सभी के लिए। आज का टॉपिक है एडवांस humandevelopment, अर्थात आप सबका फर्स्ट पेपर है एडवांस humandevelopment. तो एडवांस humandevelopment में मैंने आज का प्रश्न लिया है वृद्धि एवं विकास में अंतर। बहुत ही महत्वपूर्ण होता है वृद्धि और विकास में अंतर। जैसे कि मैंने पहले भी कुछ क्लास चलाई हैं जिसमें मैंने वृद्धि एवं विकास के अंतर के बारे में हर एक वीडियो में कहीं ना कहीं चर्चा जरूर की है, ठीक। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो को पूरा अंत तक देखें, वीडियो को बीच में स्किप मत करें और अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें। और दोस्तों में जो पहली बार चैनल से जुड़े हैं वो ज़रूर से ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इससे पहले जो telegram channel पर नहीं जुड़े हैं वो telegram channel से ज़रूर जुड़ें, जहां से आपको pdf और आपको वीडियो का लिंक भी मिलेगा, हर एक वीडियो का। और आप सब ज़रूर से ज़रूर लाइक भी अवश्य करें, ठीक। आगे बढ़ते हैं, आज का प्रश्न देखते हैं। ठंडी बहुत है बच्चों, आप सब अपनी सेहत का विशेष ख्याल रखें, ठीक है, और रजाई के अंदर से पढ़ते रहें, ठीक, ऑनलाइन क्लास अटेंड करते रहें। आगे बढ़ते हैं, आज का प्रश्न वृद्धि एवं विकास में अंतर, वृद्धि होता क्या है और विकास क्या है। साधारण भाषा में आप समझें, वृद्धि वह है जो आपके शारीरिक वृद्धि से है, ठीक। विकास वह है जो आपकी शारीरिक और मानसिक और सामाजिक हर एक तरह से जो जिसमें आपका विकास होता है, जिससे आपको ज्ञान मिलता है, वह विकास होता है, ठीक। देखते हैं कैसे इसमें है। अब आगे बढ़ते हैं, पहला आता है वृद्धि गर्भावस्था से लेकर प्रौढ़ावस्था तक चलती है। बच्चा जब जन्म लेता है तभी से तो उसका वृद्धि शुरू हो जाती है, उसका पैर हाथ सब कुछ बढ़ने लगता है, धीरे धीरे बच्चा बड़ा होता है, प्रौढ़ावस्था तक पहुंच जाता है। और वहीं देखा जाए जो विकास होता है गर्भाधान से लेकर जीवन प्रयत्न चलता रहता है, जीवन भर चलता रहता है, कहीं ना कहीं बच्चा सीखता ही रहता है, विकास उसका होता रहता है, कहीं बिजनेस में कभी डेवलप हो रहा है, कहीं कहीं हो रहा है, ठीक इसी प्रकार। और वृद्धि में क्या होता है, सेकंड देखते हैं, वृद्धि में होने वाले परिवर्तन शारीरिक होते हैं। हमेशा याद रखना, वृद्धि में जो परिवर्तन होते हैं वो हमेशा शारीरिक होते हैं, जबकि विकास में जो होने वाले परिवर्तन होते हैं वो शारीरिक के साथ साथ मानसिक, सामाजिक और संवेगात्मक भी होते हैं, ठीक।
ये मैंने पढ़ाया हुआ है आप सबको, ठीक। विकास में होने वाले परिवर्तन शारीरिक के साथ साथ मानसिक, सामाजिक व संवेगात्मक भी होते हैं। थर्ड आता है वृद्धि में, प्राणी में वृद्धि बाद में होती है जबकि विकास पहले होता है। हमेशा याद रखना, कहीं प्रश्न पूछा जाए सबसे पहले विकास होता है या वृद्धि होती है, तो आंसर होगा विकास होता है, ठीक। चौथा है वृद्धि के दौरान होने वाले परिवर्तन मात्रात्मक होते हैं, जबकि विकास के दौरान होने वाले परिवर्तन गुणात्मक एवं मात्रात्मक दोनों होते हैं। वृद्धि में होने वाले परिवर्तन रचनात्मक होते हैं, विकास की क्रियाएं में होने वाले परिवर्तन रचनात्मक व विनाशात्मक दोनों प्रकार के होते हैं, ठीक। तो आगे बढ़ते हैं, इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है। नेक्स्ट है, क्वेश्चन नहीं है, यही वृद्धि एवं विकास में अंतर है, ठीक। तो वृद्धि का क्रम प्राणी को वृद्धावस्था की ओर ले जाता है, जबकि विकास का जो क्रम होता है प्राणी को परिपक्व अवस्था तक ले प्रदान करता है। परिपक्व मतलब ज़्यादा से ज़्यादा जानकार एवं समझदार बनाता है, ठीक। कोशिकाएं वृद्धि अभिवृद्धि कहलाती हैं, जो कोशिकाएं होती हैं वह वृद्धि अभिवृद्धि कहलाती हैं, ठीक। विकास परिपक्वता की ओर व्यवस्थित परिवर्तनों की श्रृंखला होती है। वृद्धि एक संकीर्ण अवधारणा है क्योंकि यह केवल प्रौढ़ावस्था तक चलती है, जबकि विकास होती व्यापक प्रक्रिया है, इसमें वृद्धि और परिपक्वता दोनों सम्मिलित रहते हैं, ठीक। वृद्धि एक साधारण प्रक्रिया है, इसमें केवल सामाजिक परिवर्तन होते हैं, जबकि विकास जो होती है एक जटिल प्रक्रिया होती है, इसमें वृद्धि और परिपक्वता दोनों सम्मिलित रहते हैं, ठीक। आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं, नेक्स्ट है। उसके बाद है वृद्धि की माप की जा सकती है, हमेशा वृद्धि की माप की जा सकती है, क्योंकि आप की जितनी लंबाई होगी, जितना बढ़ने की शक्ति होगी, उससे ज़्यादा आप नहीं बढ़ बढ़ेंगे, ठीक। इसलिए लंबाई की माप भी की जा सकती है, क्योंकि परिवर्तन परिणाम स्वरूप होते रहें, लंबाई, भार आदि की वृद्धियाँ को मापा जा सकता है, ठीक। विकास की माप नहीं की जा सकती है, इसके परिवर्तन गुणात्मक होते हैं जिनकी माप नहीं की जा सकती, अपितु उन्हें विकास के संबंध में भविष्यवाणी की जा सकती है। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। मैंने आप सभी को पढ़ाया हुआ है, ठीक। ये प्रश्न विकास की अवस्थाएं बहुत डिटेल में पढ़ाया है, पर देखते चलते हैं इसमें क्या है। मानव विकास की अवस्थाएं, stage of human development, very important, यहाँ आईएमपी लिख लेना, यहाँ से प्रश्न हंड्रेड परसेंट आपके पेपर में जरूर मिलेगा, ठीक। तो कह सकते हैं बहुत इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट आता है गर्भकालीन अवस्था, इसे हम पेरेंटल स्टेज कहते हैं, या गर्भाधान से जन्म तक की अवस्था होती है। सेकंड आता है शैशवावस्था, इसे इन्फेंसी कहते हैं, जो जन्म से दो सप्ताह तक की अवस्था होती है, ठीक, जन्म से दो सप्ताह तक की अवस्था कहलाती है। उसके बाद आता है बचपनावस्था, जिसे हम चाइल्डहुड एज कहते हैं। इसे तीसरे सप्ताह से दो वर्ष तक की एज कहा जाता है, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट आता है आपका, वन मिनट बच्चों, वन मिनट, आपने मैंने पढ़ाया हुआ है हारलाक के अनुसार अवस्थाओं के बारे में। तो हारलाक के अनुसार जो अवस्थाएं होती हैं उन्हें आप याद रख लेना, बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं इस सभी सेशन। फोर है पूर्व बाल्यावस्था, इसे हम अर्ली चाइल्डहुड कहते हैं। तीसरे वर्ष में छः वर्ष तक की अवस्था होती है, तीसरे वर्ष से तीन वर्ष से छः वर्ष की अवस्था, इसे हम अर्ली चाइल्डहुड या पूर्व बाल्यावस्था कहते हैं। और वहीं उत्तर बाल्यावस्था जो होती है सात से बारह वर्ष तक की एज होती है, इसी को हम मध्य बाल्यावस्था भी कहते हैं, ठीक। वयःसंधि अवस्था जिसे हम प्यूबर्टी एज कहते हैं, इसे हम कहते हैं ग्यारह से बारह से लेकर ग्यारह बारह या तेरह से चौदह वर्ष तक की अवस्था कहलाती है, ठीक। पूर्व किशोर अवस्था अर्ली एडोलसेंस एज, इसे हम तेरह से सत्रह वर्ष की तक की अवस्था कहते हैं। उत्तर किशोर अवस्था, इसे हम लेट एडोलसेंस एज अट्ठारह से इक्कीस वर्ष तक कहते हैं। और पूर्व प्रौढ़ावस्था, इसे हम अर्ली अडल्ट अडल्टहुड कह अडल्टहुड कहते हैं, जिसे हम इक्कीस से चालीस वर्ष तक एज लिमिट मानते हैं। मध्यावस्था, इसे मिडिल एज कहते हैं, इसमें इकतालीस से साठ वर्ष की एज होती है। वृद्धावस्था ओल्ड एज, जिसे हम साठ वर्ष से मृत तक की अवस्था को जानते हैं। तो I hope आपने M.A. 1st-semester की क्लास बहुत अच्छे से अटेंड की है। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय माता रानी।